महराष्ट में विधान सवाद चुनाओं को लेकर घमासान मचा हुआ है हर तरफ सियासी दल अपने अपने उमिद्वारों और सिट बटवारे को लेकर मन्थन कर रहे हैं दौर बैठ रहा है बैठकों का दौर जारी है ऐसे में अब एक बार फिर बीजेपी ने हिंदुत दावा ठोका है आपको बता दे कि बीजेपी द्वारा मुंबई के अलग-अलग इलाकों में एक पोस्टर लगाया गया है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जिस पर लिखा है बटोगे तो कटोगे यानि इस तरीके से एक बार फिर बीजेपी न उन नेताओं को संदेश देने की कोशिस की है जो पार्टी द्वारा टिकट नहीं मिलने से नराज है या बगावत करने के लिए आगे आ रहे हैं ऐसे में उन नेताओं को अब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के इस पोस्टर से कही ना कहीं असा है आपको बता दे कि एंसीपी सरत पवार गुट के विधायक रोहित पवार ने कहा कि इस तरह से पोस्टर लगा कर एक बार फिर बीजेपी हिंदु तुका काड़ खेलने चाहती है तो दूसरी तरफ शिवसेना यूबीटी के प्रवक्ता आनंदूबे ने भी में जुटी हुई है आईए आपको सुनाते हैं कि इस पोस्टर वार को लेकर दोनों पक्षों के नेताओं ने क्या कुछ कहा मुंबई में अगर कोई पोस्टर लगा दे और उस पोस्टर में लिख दे कि बटेंगे तो कटेंगे तो मुंबई की जनता भारती जनता पार्ट चाहती है, मुंबई महराज की जंता आपस में मिल जुल कर रहना चाहती है, यहां पर हिंदु, मुसल्मान, सिख, इसाई सब रहते हैं, हर प्रांत के नागरी कहां रहते हैं, तो यहां कोई बढ़ता नहीं है, न तो कोई बाटता है, बटने बाटनवे वालों से मुंबई की जनता साउधान रहती है भारती जनता पार्टी के रूट को लोग पहचान चुके हैं भारती जनता पार्टी कितनी भी नौटंकी कर ले कितने भी विज्यापन लगा ले कितने भी वादों के होडिंग्स लगा दे लेकिन मुंबई की जनता 20 नौंबर को इनके खिलाफ ही मद्दान करने वाली है ये जानते हैं अभी हाल में ही लोकसभा में करारी हार मिली है वो पचा नहीं पा रहे हैं डर रहे हैं कि कहीं विधान सभा में भी हमारा सूपड़ा साफ न हो जाए इसके लिए जुमले बाजी कर रहे हैं योगी आदित नाज्जी के बड़े बड़े पोश्टर लगवा रहे हैं ये मुंबई है महाराष्ट है साधू संतों की नगरी है एक सेक रिशी मोनी साधू संत यहां हुए हैं जिन्होंने हमारा मागदर्शन किया है तो यहां पर ये बटने, कटने, छटने वाली राजनीती लोगों को पसंद नहीं आती यहां विकास की बात होती है, रोजगार की बात होती है, इन्फरा की बात होती है, डिवलप्मेंट की बात होती है लोगों के घरों में चूले कैसे जले उसकी बात होती है जनता कह रही है कि हम डटेंगे आपके खिलाब डटेंगे ताकि जो आपके एहंकार के पर है वो छटेंगे देखो अमिच शाह सामने ऐसे कहा था कि गुजराच स्टाइल की राजनीती अभी महाराश्टर में लानी पड़ेगी अताकि गुजराच स्टाइल ची राजनीती मंजे का है दोन समाजब देवाद निर्मान कराईचा वहाँ पे हिंदू मुस्लिम करने का उपी सी मराधा करने का उसमें वोट काट के अपना सत्ता लाने के बस यही चीज शायद बीजेपी महाराश्टर में ट्राइ करने की कोशिश करेंगे लेकिन कितना ही उन्होंने ट्राइ किया यह संतों का महाराश्टर है यह विचारवंतों का महाराश्टर में यहाँ पे वैसा कुछ नहीं होग यह गुजरात स्टाइल है ना यहां के स्वाविबानी महाराष्टा के लोग अपने पेर के नीचे तुडवाएंगे और यहां पे महाविकास आगाडी 100% चुन के आएगे